नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागते कृष्णा एज्यू के सन यूटूब चैनल पे दोस्तों इस चैनल पे हम आपको इंटरनेट एंडरोइट कॉम्पिटर के प्रोग्राम के बारे में जानकरी देते हैं दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल सबक्राइब नहीं क्या हो तो प्लीज सबक्राइब किजिए सबक्राइब करना बिल्कुल आसान और फ्री है जिहां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना है हमारा चैनल सब्क्राइब करना बिल्कुल फ्री है आपको अपने इमेल एकाउंट में लॉग इन होने के बाद हमारी यूटूब चैनल पे रेट कलर वाला सब्क्राइब बटन दबाना है दोस्तो हमारा चैनल सब्क्राइब करने से आप घर बेटे ही मुफ्ट में आपको इंटरनेट, एंड्रोइट, कॉंपिटर के प्रोग्राम, टैली, ERP9, फोटोशॉप, कॉरल रू, पेज मेकर, MS Office 2010 की सारी जानकारी मुफ्ट में मिल जाएगी तो दोस्तो अभी ही सब्क्राइब किजिए और दोस्तो आपने हमारा चैनल पहले से सब्क्राइब कर दिया हूँ, तो दोस्तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तो दोस्तो आईए हम आगे सिखते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक लेंगे, टेक्स बोक्स हम यहाँ पर कोई भी मटे टाइप करने के लिए टेक्स बोक्स पे क्लिक करेंगे और ड्रो करके हम उसमें कोई भी टेक्स को टाइप कर सकते हैं इसके बाद हम header putर देखेंगे जैसे हम इन स्लाइडों के top में और footer में कुछ भी title एड़ करना चाहते हैं तो हम यहां से header और footer का use करेंगे जैसे हम यहाँ पर dat and time देना चाहते हैं सबसे पहले हम header footer में लेंगे footer हम powerpoint में header का use नहीं कर सकते हम सिर्फ यहाँ पर footer का use करेंगे footer में हम जो भी type करना चाहें वो हम लिख सकते हैं जैसे हमने लिख दिया company का address अगर हमें only एक slide के नीचे इसको लेना है तो हम apply करेंगे और अगर हमने जितनी भी slide यहाँ पर बनाई हुई है सब के footer में लेना है तो हम यहाँ पर apply to all करेंगे इससे हमें हर slide के नीचे उसका footer दिखाए देगा इसी तरह से हम date and time का use करेंगे हमें जैसे date and time भी यहाँ पर use करना है तो हम इस पर click करेंगे और current date हम यहाँ पर apply कर देंगे जैसे आज date है 30 September तो हम यहाँ पर इसको apply to all कर देंगे अगर हमें date wise, day wise लेना है तो हम यहाँ पर day wise भी इसको select करके apply to all कर देंगे तो यहाँ पर हमें date भी दिखाए देगी इसके बाद हम slide number देंगे जैसे हमें slide का number देना है जैसे यहाँ left में 1, 2, 3, 4 इस तरह से slide number हमें दिखाए देगी है हम चाहते हैं कि यहाँ slide पर हमें सामने front में भी दिखाए दे तो हम slide number पर जाएंगे slide number पर check करेंगे और apply to all कर देंगे तो यहाँ पर slide पर आपको number दिखाए देंगे जैसे यहाँ पर photo album में number 1 दिखाए दे रहा है 2 number, 3 number, 4 इस तरह से हम यहाँ front में सामने भी page number देख सकते है word art जैसे हमें यहाँ कोई भी text word art में style में type करना है तो हम word art पर click करेंगे और text लेंगे और यहाँ पर जो भी हमें text type करना है वो हम यहाँ पर type कर देंगे जैसे हमने यह word art में software computer टाइप किया फिर हम लेंगे symbol जैसे हमें इसके आगे कोई भी symbol एड़ करना है तो हम यहाँ पर swap com के आगे click करके symbol लेंगे और जो भी symbol हमें चाहिए वो हम edit कर देंगे जैसे हमें telephone का symbol लेना है insert करेंगे close next हम डेकेंगे design design menu में हम यहाँ से design में colors होगर addending कर सकते हैं जैसे हम photo album पर click करेंगे और यहाँ पर themes पर click करके हम किसी भी theme को apply कर देंगे फिर हम यहाँ से इसके colors को change कर सकते हैं theme color के हम fonts style भी change कर सकते हैं effects हम जो भी effect हमें चाहिए यहाँ से हम effect apply कर सकते हैं next हम background styles को change कर सकते हैं यहाँ से हम hide background graphic को hide कर सकते हैं अगर हमें particular सब्स लाइडों का color अलग अलग लेना हैं तो हम यहाँ से background की इस arrow पर click करेंगे और जैसे हमें solid fill color लेना है जिसे first slide का यह color हमने change किया इसी तरह से हम second slide पर click करेंगे और second का color भी हम change कर सकते हैं तो हम particular slide को select करके अलग अलग color यहाँ से fill कर सकते हैं जैसा हम इसको picture and texture fill करना है उसको select करेंगे pattern fill करना है तो pattern select करेंगे इस तरह से हम यहाँ से इनको change कर सकते हैं close कर देंगे particular हर slide का अलग-अलग effect हम यहाँ पर apply कर सकते हैं page setup में जाके हम page का setup change कर सकते हैं slide orientation से page हमें portrait लेना है print out में यह landscape वह हम यहाँ से change कर सकते हैं जैसे यह जो slide यह portrait है landscape में है अब portrait लेनी तो portrait पर क्लिक कर देंगे generally इसकी slide जो print out होती हो landscape में ही रहती है next हम आपको page setup में जैसे इसके setup विर्थ में कितना रखना है height में कितना हमें लेना है number of slide from में हमें कितनी रखनी है वो सब हम यहाँ से adjust कर सकते हैं then okay कर देंगे इसके बाद आप next topic आपको अगले topic में बताएंगे धन्यवाद दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे अपने दोस्तों के साथ share करे subscribe करे और like करे अगर आपको कुछ जान करें चाहिए तो प्लीज कमेंट करें थैंक यू फर वाचिंग